नमस्कार, कार्यक्रम भविष्यवाणी में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम साप्ताहिक राशिफल में 26 मार्च से 1 अप्रैल तक कौन सी राशि क्या कहती है, किसका भाग्य चमकेगा और किसे नुकसान होगा, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि मेष राशि वालों के लिए यह सप्ताह बहुत अच्छा साबित होगा। आप किसी भी पेशेवर कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं और वहां विजयी हो सकते हैं। इसके अलावा विदेश यात्रा के भी योग बन रहे हैं। मेष राशि वाले पारिवारिक एवं सामाजिक प्रतिष्ठा इस सप्ताह उनकी बढ़ेगी। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी बहुत अच्छा समय है। विद्यार्थी जो है करियर में सफलता पाएंगे। यदि वह किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें सफलता मिलने की संभावना है। मेष राशि वालों के लिए इस सप्ताह जो शुभ अंक है वह सात है तथा उनका जो कलर है मेष राशि के लिए, अगर वो लेवेंडर का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं तो उन्हें लाभ। वृष राशि वृष राशि के लिए यह सप्ताह मिला जुला साबित होगा, क्योंकि किसी भी समय वह चोट का शिकार हो सकते हैं, वह गिर के उन्हें कोई चोट लग सकती है, उन्हें नुकसान हो सकता है। वाहन चलाने में भी उन्हें सावधानी रखना होगा, क्योंकि एक्सीडेंट की संभावना इस सप्ताह 26 मार्च से 1 अप्रैल तक बन रही है। बिल्कुल संभल के रहे वृष राशि वाले और इस बात का ध्यान रखें, कार्यस्थल पर भी वो संभल कर अपने बॉस से या जो आप आसपास के अधीनस्थ कर्मचारी है उनसे प्रेम से वार्तालाप करें, नहीं तो वहाँ भी विवाद की संभावना है। लेकिन इस सप्ताह जो है दाम्पत्य जीवन में प्यार बढ़ेगा। यदि आप किसी को प्रपोज कर रहे हैं, यदि आप किसी से प्रेम संबंध के लिए प्रपोज कर रहे हैं तो आपको लाभ हो सकता है, वह व्यक्ति आपको हाँ कर सकता है। तथा छात्र जातकों के लिए यह सप्ताह बेहतर साबित होगा, उन्हें करियर में सफलता मिलेगी। यदि किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी सफलता मिलने के योग है। यदि आप जॉब ढूंढ रहे हैं तो आपको जॉब भी बहुत अच्छा मिलेगा। बहुत लाभदायक ये सप्ताह छात्र जातकों के लिए हो सकता है। लेकिन कुल मिलाकर यह सप्ताह आपके लिए घातक साबित हो सकता है, क्योंकि आपको चोट लगने की संभावना है। आप संभल कर चलें। माता पिता की सेवा करें। माता पिता की सेवा करने से यदि आपके कोई खराब योग बन रहे हैं तो वह टल जाएंगे। गाय को हरा चारा खिलाएं, ऐसा करने से भी जो खराब योग है आपके वह टल जाएंगे। इस सप्ताह का आपका शुभ कलर है वो रेड कलर है। साथ ही जो है खुशबू अगर आप यूज़ करते हैं, परफ्यूम यूज़ कर सक करते हैं तो आपके लिए जो है रोज़ जो है वो बहुत फायदेमंद खुशबू होगी।
मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए यह सप्ताह बेहतर साबित होगा। उनके जीवन में जो भी रुके हुए कार्य है वह सब संपन्न होंगे। व्यय उनका जो है अधिक होगा, लेकिन लाभ भी दुगुना होगा। इसलिए मिथुन राशि वालों को चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस सप्ताह उनके पास धन की कोई कमी नहीं रहेगी। अचानक कहीं से धन आने के भी योग बनते हैं। वाहन सुख भी आपको प्राप्त हो सकता है। वाहन खरीदने के योग बनेंगे, प्रॉपर्टी में निवेश करने के योग बनेंगे। जहां हाथ डालेंगे इस सप्ताह आपको वहां सफलता मिलेगी। मिथुन राशि वाले जातक जो छात्र हैं उन्हें भी लाभ होगा। छात्र यदि किसी नौकरी के लिए अपना बायोडेटा देते हैं तो उन्हें नौकरी में सफलता मिलेगी। साथ ही मिथुन राशि वाले छात्र अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी सफलता मिल सकती है। या किसी नए प्रवेश, प्रवेश के लिए यानी किसी एडमिशन के लिए आप अगर अप्लाई करेंगे तो वहाँ आपका एडमिशन भी हो सकता है, प्रवेश हो सकता है। आपका मन प्रफुल्लित होगा, आप आनंदित रहेंगे, क्योंकि यह सप्ताह आपके लिए बेहतर साबित होने वाला है। महिलाओं के लिए भी यह सप्ताह बहुत बेहतर साबित होने वाला है, क्योंकि पति और पत्नी के बीच इस सप्ताह जो है आपसी परस्पर संबंध बनेंगे, दाम्पत्य जीवन सुख का रहेगा, बहुत लाभ होगा। मिथुन राशि वालों के लिए इस माह का सबसे शुभ अंक जो है वह सात अंक है। और इसके अलावा वो जो कलर यूज करना चाहते हैं तो हरा कलर यदि यूज करेंगे तो उन्हें बहुत लाभ होगा। हरा कलर पहनने से उनके कार्य निर्विघ्न संपन्न होंगे। यदि चमेली की खुशबू का अगर इस्तेमाल करेंगे इस सप्ताह तो उन्हें बहुत लाभ होने की संभावना है। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातकों के लिए यह सप्ताह मिला जुला साबित होगा। यदि आप कोई शुभ कार्य करने जा रहे हैं तो वह संपन्न नहीं होगा, सावधान रहें। आप 26 मार्च से 1 अप्रैल तक कोई भी शुभ कार्य करने की बिल्कुल ना सोचें। यदि आप वाहन खरीदने जा रहे हैं तो बिल्कुल ना खरीदें, आपको नुकसान हो सकता है। कर्क राशि वालों के पास धन तो आएगा, लेकिन वह बीमारी पर खर्च होगा। आपके माता-पिता का स्वास्थ्य खराब रह सकता है, आपका स्वयं स्वास्थ्य खराब रह सकता है, तो इस सप्ताह आप बिल्कुल संभल कर चलें। इसके अलावा कर्क राशि वाले यदि कोई ऐसा कार्य करने जा रहे हैं जैसे प्रॉपर्टी में निवेश या किसी शेयर बाजार में पैसा लगाने जा रहे हैं तो बिल्कुल सावधान रहें, आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। आपको कोई व्यक्ति चोट दे सकता है, आपके साथ धोखा कर सकता है, आपको गुमराह कर सकता है, तो आप बिल्कुल ध्यान रखें। इस सप्ताह आपको सोच समझ कर चलना है। इस सप्ताह जो है छात्र जातक उनके लिए यह समय अच्छा है, क्योंकि 6 वर्ष से 25 वर्ष तक की आयु के लिए यह सप्ताह बेहतर साबित होगा। यदि कोई भी नवीन कार्य की शुरुआत करने जा रहे हैं तो वह कार्य धीरे-धीरे होगा, लेकिन आसानी से आगे बढ़ जाएगा। यदि आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको लाभ होगा, आपको सफलता मिल सकती है। यदि किसी संस्थान में आप एजुकेशन के लिए प्रवेश लेने जा रहे हैं तो वह भी आपका हो जाएगा, क्योंकि आपके लिए यह सप्ताह बेहतर साबित होने वाला है। तो यह सप्ताह आपके लिए मिला जुला है, सोच संभल कर चले, वाहन सावधानी पूर्वक चलाएँ। इस सप्ताह जो है आपका शुभ अंक जो है चार है। यदि आप किसी कलर को यूज करना चाहते हैं तो पर्पल कलर आपके लिए बहुत बेहतर साबित हो सकता है। इससे धन की वृद्धि होगी, सुख की वृद्धि होगी, परिवार में सामंजस्यता बढ़ेगी। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के लिए यह सप्ताह बिल्कुल ठीक नहीं है। 26 मार्च से 1 अप्रैल तक बिल्कुल संभल कर रहे हैं। कोई नवीन कार्य की शुरुआत ना करें, शेयर बाजार में इन्वेस्ट ना करें, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट ना करें। किसी भी प्रकार का निवेश आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। पारिवारिक कष्ट मिलने की भी संभावना है। परिवार में कोई भी व्यक्ति बीमार रह सकता है, आप स्वयं भी बीमार रह सकते हैं। मलेरिया या वायरल फीवर भी हो सकता है या कोई भी बीमारी की सूचना आपको मिल सकती है। आपका पैसा हॉस्पिटल पे खर्च हो सकता है, डॉक्टरों पे खर्च हो सकता है। आप बिल्कुल संभल कर रहे हैं। छात्र जातकों के लिए भी यह सप्ताह बिल्कुल ठीक नहीं है। किसी भी संस्थान में प्रवेश के लिए कोई भी फॉर्म दाखिल ना करें, बिल्कुल नहीं होगा। यदि आप नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो भी ये सप्ताह आपके लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। एक अप्रैल के बाद आप अप्लाई करें, आपको लाभ हो सकता है। सिंह राशि वालों के लिए इस सप्ताह का शुभ अंक एक है। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए भी यह सप्ताह बिल्कुल ठीक नहीं है। कार्य स्थल पर कोई ना कोई विवाद हो सकता है और आपसी मनमुटाव के कारण परिवार में भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। आपस में क्लेश के कारण तलाक तक की नौबत बन सकती है। यदि आप प्रेम करते हैं किसी से तो उससे भी विवाद की संभावनाएं बढ़ जाती है। आपकी वाणी पर आप संयम रखें, माता पिता से बात करते हैं उसमें भी आप संयम रखें, क्योंकि कुछ भी विवाद आपके लिए इस सप्ताह नुकसानदायक साबित हो सकता है। यदि आप कोई निवेश करने जा रहे हैं तो आपको निवेश में लाभ हो सकता है। आप शेयर बाजार में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, प्रॉपर्टी में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। यदि आप इन्वेस्ट करेंगे तो यह सप्ताह आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है। धन से तो आपको लाभ होगा, लेकिन बीमारी के चलते कुछ ना कुछ नुकसान आपको उठाना पड़ेगा। छात्र जातकों के लिए यह सप्ताह बेहतर साबित होने वाला है। यदि आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें सफलता मिल सकती है। नए संस्थान में यदि आप दाखिल होना चाहते हैं पढ़ाई के लिए तो वहाँ आपका प्रवेश आपको मिल सकता है। कुल मिलाकर छात्र जातकों के लिए यह सप्ताह जो है बेहतर साबित होने वाला है। इस सप्ताह का शुभ अंक जो है वह आपके लिए दो रहेगा। साथ में खुशबू जो है आपके लिए गुलाब की खुशबू आपके लिए बहुत लाभदायक साबित हो सकती है। इत्र यदि आप गुलाब का लगाकर बाहर जाते हैं तो आपको कार्य में सफलता मिलेगी। इस सप्ताह आप जो है अगर चंदन का तिलक लगाते हैं तो भी आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है। यह ध्यान रखें कि सफ़ेद चंदन का आपको तिलक लगाना है।
तुला राशि तुला राशि वालों के लिए सप्ताह मिला जुला साबित होगा। कहीं लाभ होगा तो कहीं नुकसान होगा। प्रॉपर्टी में निवेश करेंगे तो फायदा होगा, शेयर बाजार में निवेश करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे तो आपको नुकसान होने की संभावना है। म्यूचुअल फंड्स में भी नुकसान होने की संभावना है, लेकिन प्रॉपर्टी में निवेश आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। पारिवारिक कष्ट बढ़ेंगे, परिवार में क्लेश हो सकता है। वाणी पर संयम रखें, ध्यान से बात करें, सोच समझकर बात करें ताकि परिवार में क्लेश बिल्कुल ना हो। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं, चोट लगने की भी इस सप्ताह संभावना है, इसलिए संभल कर चलें। कुल मिलाकर जो है यह सप्ताह आपके लिए मिला जुला रहेगा। आप बड़े सोच समझकर अपने कार्य को अंजाम दें। कार्य स्थल पर, पर भी जो बात करते हैं बॉस से या कर्मचारियों से या किसी से भी सोच समझकर बात करें, क्योंकि यह सप्ताह आपके लिए कुछ न कुछ नुकसान जरूर साबित करेगा। आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप इस सप्ताह यदि बचे रहना चाहते हैं, कुछ ना कुछ नुकसान ना हो उससे बचे रहना चाहते हैं, तो आप गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें, भगवान गणेश जी की आराधना करें, भगवान गणेश जी को बेलपत्र चढ़ाएं, आपको बहुत लाभ होगा। आपके लिए शुभ अंक जो है तीन है और कलर आपके लिए इस सप्ताह का जो बेहतर साबित होगा वह गुलाबी कलर आपके लिए बहुत बेहतर साबित हो सकता है, यानी pink colour. Pink colour use करने से क्लेश नहीं होंगे, परिवार में प्रेम बढ़ेगा। वृश्चिक राशि वृश्चिक राशि के लिए यह सप्ताह बेहतर साबित होने वाला है, क्योंकि जो भी निवेश करेंगे उसमें लाभ होगा। यदि आप खुद का संस्थान चलाते हैं, यानी दुकान है, फैक्ट्री है, तो आपको लाभ होने की संभावनाएँ बहुत बढ़ जाएगी। इस सप्ताह विदेश जाने के भी योग बनेंगे। विदेश से आपको कोई ना कोई आर्डर बड़ा प्राप्त हो सकता है, लेकिन शारीरिक कष्ट होने की संभावना है, बीमार रहने की संभावना है, इसलिए सोच संभल कर चलें। इसके अलावा यदि छात्र जातक हैं आप, तो आप किसी भी प्रवेश के लिए संस्थान में फॉर्म डालते हैं तो आप कामयाब साबित होंगे। इसके अलावा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपको सफलता मिल सकती है, आपकी नौकरी लग सकती है। यह समय 26 मार्च से 1 अप्रैल तक आपके लिए बहुत बेहतर साबित हो सकता है। तो आप यदि जॉब अच्छी ढूंढना चाहते हैं तो आप अप्लाई कीजिए, आपको शुभ समाचार प्राप्त होने की संभावना है। आपके लिए जो शुभ अंक है वह सात अंक आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। इस सप्ताह यदि आप भगवान शिव का शिव की पूजा करते हैं, भगवान शिव को प्रसन्न करते हैं, तो आपको बड़ा लाभ होने की संभावना है। धनु राशि धनु राशि वालों के लिए सप्ताह नुकसानदायक साबित हो सकता है। किसी भी छोटे मोटे विवाद में पड़कर थाने या जेल जाने की संभावनाएँ बनती है, बिल्कुल संभल कर चलें। छात्र जातकों के लिए सप्ताह बिल्कुल ठीक नहीं है। किसी भी संस्थान में प्रवेश की उम्मीद ना करें, फॉर्म ना डालें। यदि फॉर्म डालते हैं तो आपका प्रवेश नहीं होगा, मन में डिप्रेशन आएगा, तनाव आएगा, ऐसा बिल्कुल ना करें। इस सप्ताह आप संभल कर चलें। परिवार में भी छात्र जातक जो है माता पिता से जो है संभल कर बात करें, परिवार में क्लेश हो सकता है, विवाद हो सकता है। इसके अलावा वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं, पति पत्नी में आपसी सामंजस्य बढ़ेगा, प्रेम बढ़ेगा, लेकिन परिवार में क्लेश के कारण जो है कुछ न कुछ दिमाग के अंदर उल जलूल फिजूल की बातें आएगी तथा डिप्रेशन के कारण जो है इस तरह की स्थिति निर्मित होगी कि मन जो है उचाट सा हो जाएगा तथा परिवार से जो है मोह भंग होने की संभावना बनती है, इसलिए सोच समझ कर चले। छात्र जातक, आपको मैंने बताया कि बहुत सावधानी रखना है इस सप्ताह आपको। इस सप्ताह जो है आपके लिए शुभ अंक जो है वो तीन अंक बहुत शुभ माना गया है। यदि मकर राशि मकर राशि वालों को इस सप्ताह चोट लगने की संभावना है। नेत्र से संबंधित विकार आ सकते हैं, फ्रैक्चर हो सकता है, किसी भी तरह की दुर्घटना का आप शिकार हो सकते हैं। इस सप्ताह 26 मार्च से 1 अप्रैल तक आपको सावधानी पूर्वक कार्य करना है। भगवान शिव की आराधना आपके लिए लाभदायक साबित हो सकती है। आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, ऐसा करने से चोट भी नहीं लगेगी तथा कोई भी सावधानी आपको रखने की आवश्यकता नहीं होगी। भगवान शिव की कृपा आपको प्राप्त होगी। यदि आप नहीं करते हैं महामृत्युंजय मंत्र का जाप तो आपको चोट लगने की संभावना रहेगी, आप संभल कर चलें। इस सप्ताह जो है छात्र जातकों के लिए बेहतर साबित होगा। यदि छात्र जातक किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें सफलता मिलेगी। नौकरी के लिए यदि वह अप्लाई करते हैं तो उन्हें नौकरी मिलने की संभावना है। इसके अलावा किसी संस्थान में प्रवेश लेने के लिए उन्होंने फॉर्म डाला है तो वहाँ से खुशखबरी उन्हें प्राप्त हो सकती है। कुल मिलाकर यह सप्ताह जो है मिला जुला रहेगा। आर्थिक लाभ इस सप्ताह आपको होने की संभावना है। कहीं से अचानक धन की प्राप्ति हो सकती है या नौकरी में आपको प्रमोशन मिल सकता है या इंसेंटिव आपका बढ़ा हुआ आपको मिल सकता है। घर में आपके जो है आपसी सामंजस्य बढ़ेगा, प्रेम संबंध जो है पति पत्नी के बीच प्रगाढ़ होंगे तथा यदि आप किसी को प्रपोज करना चाह रहे हैं तो वह अगर प्रपोज करते हैं तो आपको लाभ होगा, वह आपकी बात मान जाएगा। प्रेम विवाह यदि किसी का नहीं हो रहा है तो इस सप्ताह जो है होने की संभावना है, परिवार वाले आपस में मान जाएँगे। इस सप्ताह का आपका शुभ अंक जो है वह सात अंक आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। कुंभ राशि, यह सप्ताह आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है। आपके यहाँ किसी मेहमान का आगमन होगा और वह मेहमान आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है। छात्र जातकों के लिए कुंभ राशि वाले बहुत बेहतर सप्ताह है। किसी भी कार्य में आपको सफलता मिलने की संभावना है। जहाँ हाथ डालेंगे वहाँ आपको सफलता मिलेगी। नौकरी के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको नौकरी मिलने की संभावना है। उच्च पद आपको प्राप्त होगा। नौकरी में प्रमोशन आपको मिल सकता है। इंसेंटिव आपको बढ़े हुए मिल सकते हैं तथा आपकी आय में वृद्धि होगी। अचानक धन की प्राप्ति भी कुंभ राशि वालों को इस सप्ताह हो सकती है। प्रॉपर्टी में निवेश करेंगे तो लाभ होगा। म्यूचुअल फंड्स में या शेयर बाजार में इन्वेस्ट करेंगे तो लाभ होगा। कुल मिलाकर जो है कुंभ राशि के लिए 26 मार्च से 1 अप्रैल का सप्ताह जो है, यह जो राशिफल है, यह इसलिए बताया जा रहा है कि यह बेहतर साबित होने वाला है। आप बिल्कुल खुश होकर कार्य करें, आपको सफलता मिलेगी। भगवान हनुमान जी की आराधना करने से इस सप्ताह आपको लाभ हो सकता है। आप बजरंग बाण का पाठ करिए। महिलाएँ यदि हैं तो वह देख रही हैं प्रोग्राम, तो वह हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपको लाभ हो सकता है।
मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए सप्ताह बेहतर साबित होगा। वह जो भी कार्य करेंगे उन्हें सफलता मिल सकती है, पर परिवार में क्लेश होने की संभावना है, इसलिए परिवार में सोच संभल कर चले। कोई भी बात करे तो उसके पहले सोचें, वाणी पर बिल्कुल आपको संयम रखना है। पति पत्नी के बीच भी विवाद हो सकता है, तलाक तक की नौबत आ सकती है, एक दूसरे का सर फोड़ सकते हैं, इसलिए मीन राशि वाले इस सप्ताह अपनी वाणी पर संयम रखें। कार्यस्थल पर पर विवाद होने की संभावना है, बॉस से झगड़ा हो सकता है, कर्मचारियों से झगड़ा हो सकता है। कुल मिलाकर आपके लिए यह सप्ताह पारिवारिक विवाद तथा किसी से विवाद के लिए हानिकारक साबित हो सकता है। हाँ, लाभ जरूर होगा आपको, आर्थिक लाभ होगा, प्रमोशन मिलेगा, मनचाही सफलता मिलेगी, लेकिन क्लेश के कारण आपका जीवन जो है तनावपूर्ण रह सकता है। आप सोच संभल कर चलें। इस सप्ताह भगवान विष्णु की आराधना करने से आपको बहुत लाभ हो सकता है। छात्र जातकों को इस सप्ताह चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, यह सप्ताह उनके लिए बेहतर है। जहां वह नौकरी के लिए अप्लाई करेंगे वहां उनको सफलता मिल सकती है। यदि छात्र जातक किसी संस्थान में प्रवेश के लिए आवेदन करते हैं तो वहां उनका प्रवेश हो सकता है। कुल मिलाकर मीन राशि वालों के लिए सप्ताह बेहतर साबित होगा, लेकिन सिर्फ क्लेश के कारण उनका मन डिप्रेशन में जा सकता है, तनावपूर्ण रह सकता है। सोच संभल कर चले।
If you enjoyed watching our videos, do share it and don't forget to subscribe to our YouTube channel. If you are facing any problem in your life or fortune hurdle, whether it concerns the career or the problems of marriage or lack of happiness in marriage and lack of attention to studies, the simple and beneficial measure and solution based on astrology, Vastu and Tantra, contact the world's most experienced, renowned Vastu astrology and Tantra expert and spiritual mentor, His Holiness Guru Shri Manish Sai Ji, for advice. Address: Sai Annapurna Social Foundation, 135 Sahyog Vihar near Shahpura Police Station, Bhopal. Contact 94251 50498 96179 50498.